नमस्कार, आप सभी का स्वागत है StarCity News में। मैं इस वक्त दिल्ली के trinagar विधानसभा में मौजूद हूँ। साथ ही हमारे भारतीय जनता पार्टी के मयंक शर्मा जी हैं, जो कि वाइस प्रेसिडेंट हैं जिला केशवपुरम किसान मोर्चा से। आइए इनसे बात कर लेते हैं। सबसे पहले सर, राजेंद्र नगर मामले को लेकर बात करेंगे। सर, आपने देखा है जो दर्दनाक जो मौत हुई है तीन बच्चों के साथ, सर इस घटना को लेकर आप सबसे पहले क्या कहना चाहेंगे सर? आप?
इस घटना को लेके बहुत दुख का माहौल है पूरे देश भर में। पूरे जो हमारे युवा साथी है, स्टूडेंट्स हैं, उनमें बहुत बेचारा दुख का माहौल है। कोई बच्चा पूरे देश से पढ़ने आता है दिल्ली, क्योंकि एक ऐसा सेंटर है जहाँ पढ़ाई लिखाई की व्यवस्था शुरू से अच्छी मानी गई है।
बिल्कुल।
और दिल्ली के अंदर युवा वर्ग का बच्चा, उनके माँ बाप दिल्ली में पढ़ने भेजते हैं कि हमारा बच्चा दिल्ली में पढ़ेगा, आईएएस बनेगा, आईपीएस बनेगा, परिवार का, समाज का नाम रोशन करेगा। लेकिन एक अचानक से ऐसा हादसा हो जाता है कि तीन घरों के चिराग बुझ जाते हैं, और वो भी लापरवाही प्रशासन की, इतनी ज़बरदस्त लापरवाही कि वो पानी को नहीं निकाला गया।
हम्म,
बेसमेंट के अंदर क्या एक्टिविटी हो रही है उसका कोई लाइसेंस नहीं, कोई परमिशन नहीं, और पानी को निकालना जो एक परम ध्येय होता है एक प्रशासन का कि हमारे यहाँ बारिश की व्यवस्था ऐसी हो रही है तो उसको पानी को जो निकाला जाए, ड्रेनेज उसका ठीक किया जाए, लेकिन उसकी तरफ किसी ने कोई ध्यान नहीं दिया, जिसका नतीजा ये हुआ कि तीन घरों के चिराग बुझ गए और पूरे देश भर में दुख का माहौल बन गया, जैसा अभी आप देख रहे हैं। और अब होने के बाद प्रशासन शायद जाग रहा है पूरे देश भर में। आज भी हम देख रहे थे जयपुर में कुछ सीलें हो रही है, तो मतलब अब, अब जागने से क्या फ़ायदा है जब जो चिराग बुझ चुके हैं, जो चीज़ हो चुकी है।
हम्म,
और ये तो हर साल की एक्टिविटी है, बारिश तो हर साल आनी है, ये सीज़न तो हर साल में आना है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल
ऐसा नहीं है कि आज सीज़न आया है कल, ये सबको पता है कि जुलाई अगस्त में बारिश होती है, हाँ मानसून का महीना है, बारिश आएगी तो उसको ड्रेनेज सिस्टम ठीक होना चाहिए, ठीक करना चाहिए, उसको प्रशासन को ध्यान देना चाहिए, चाहे वो जल बोर्ड का काम था, चाहे वो अब हमारा एमसीडी का काम था, किसी का भी काम था, उसको ठीक होना चाहिए था।
मानसून है, बिल्कुल। सर, इस समय सावन का महीना है, अपने शिव भक्तों को लेके कुछ कहना चाहेंगे, उनका मैसेज देना चाहेंगे?
शिव भक्त भोले सब लगे हैं अपना कावड़ लाने के लिए, और सावन का महीना है, भोले शंकर सब पे कृपा कर रहे हैं, ऐसी कृपा सभी पे बनी रहे। तमाम दिल्ली के अंदर, जिसे हम trinagar विधानसभा की बात करें तो शायद trinagar विधानसभा के अंदर जितने कावड़ शिविर लगते हैं पूरी दिल्ली के अंदर कहीं नहीं लगते। आप मधुबन चौक से शुरू होकर के trinagar विधानसभा, मधुबन चौक, कोहाट एनक्लेव और trinagar पर्टिकुलर जगह, कन्हैया नगर, केशवपुरम, हर जगह हर जगह बहुत ज़बरदस्त भोले की बहुत भीड़ हो रही है और कावड़ शिविर बहुत ज़बरदस्त लगे हुए हैं। भोले की बारात लगातार निकलती जा रही है। कल रात को भी हम लोग कावड़ शिविर में थे, कल रात को भी हम लोग भोले की बारात में मौजूद रहे, कल सुबह भी भोले की बारात में मौजूद रहे और आज सुबह से भी लगातार हम लोग सब भोले की सेवा में लगे हुए हैं और कावड़ शिविरों में जा कर के और वहाँ सब भोले की सेवा कर रहे हैं सभी लोग।
सर, आप भारतीय जनता पार्टी से आप जुड़े हुए हैं, ज़िले में आप किसान मोर्चा के वाइस प्रेसिडेंट हैं सर, तो अपने ज़िले के लिए किसानों को लेके किस तरह से आप उनकी हक की लड़ाई लड़ रहे हैं, क्या क्या कदम उठा रहे हैं?
किसानों के लिए सरकार, जितने भी हमारी नरेंद्र मोदी जी, प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी, वो किसान सम्मान निधि उन्होंने सबसे पहले जब सरकार पे बैठे तो प्रथम उनका लक्ष्य ये था कि हम किसानों के लिए सबसे पहले काम करें। उन्होंने जित जो भी प्रोजेक्ट लाए उसमें प्रथम प्रोजेक्ट जो है वो किसानों के लिए लाया गया और देश की उन्नति की, क्यों हमारा देश का जब किसान खुशहाल रहेगा तो हम लोग खुशहाल रहेंगे। तो मैं आपके
अभी का जो बजट आया सर अभी 2024-25 का, इस बजट को लेकर क्या कहना चाहेंगे?
बजट को लेकर के सभी को रिलीफ दिया गया, जो मध्यम परिवार थे, निम्न परिवार थे और जो अपर लेवल पे विशेष सरकार ने ध्यान रखा कि जो मध्यम और जो निम्न परिवार थे उनको इस बजट से फ़ायदा पहुंचे और उसी के तहत बजट ये लाया गया और उसी को एग्जीक्यूशन आगे कराया जाएगा।
कि लव जिहाद का मुद्दा को लेकर जो बिल पास किया गया है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे सर?
ये पहली बात तो मैं आपको आज एक आपके चैनल के माध्यम से ये चीज़ बताना चाहता हूँ कि ये मुद्दा सिर्फ यूपी का ही नहीं, ये मुद्दा पूरे देश भर का है। और देश के अंदर कुछ विशेष समुदाय के लोग अपनी आइडेंटिटी छुपा करके, लड़कियों को फंसा के, प्यार करके उनका धर्म परिवर्तन करा देते हैं, जो कि देश के लिए आगे घातक बनता जा रहा है। और यूपी सरकार ने माननीय माननीय हमारे मुख्यमंत्री जी योगी आदित्यनाथ जी ने बहुत अच्छा कठोर कदम उठाते हुए इस बिल को आज यूपी विधानसभा के अंदर पास कर दिया गया कि जो भी लव जिहाद के अंदर दोषी पाया जाएगा उसको उम्र कैद की सज़ा सुनाई जाएगी। तो ये बहुत बढ़िया, इस फैसले का बहुत बढ़िया सभी को स्वागत करना चाहिए, पूरे देश को स्वागत करना चाहिए। ये एक बहुत बढ़िया जीत है हमारे सनातन धर्म की और हिंदुत्व को लेकर के जो आज सरकार काम कर रही है, ये बहुत अच्छा काम कर रहा है, बहुत अच्छा बिल बिल ले, लेकर के आए थे और आज पास होकर के सभी ने साथ दे, सभी मैं विधानसभा के सदस्यों का धन्यवाद करना चाहता हूँ यूपी के, जो उन्होंने इतना बढ़िया बिल पास के अंदर समर्थन दिया।
जी सर, लगातार आप देख रहे हैं रेल हादसे होते हैं यार इधर, इसको लेके क्या, क्या आप क्या, आप क्या कहना चाहते हैं? मतलब इस पर सरकार किस तरह से गंभीरता ले रही है इन चीज़ों को लेकर?
रेल हादसों को लेकर के सरकार बहुत गंभीर है। रेल हादसे हमारे देश के अंदर पहले, आप अगर आज से पहले की चौदह से पहले की बात करें तो शायद बहुत सारे रेल हादसे होते थे। ऐसा नहीं है कि विपक्ष है तो रेल हादसे होने चाहिए, हमारी सरकार है तो रेल हादसे नहीं होने चाहिए। रेल हादसा होना एक हादसा ही कहलाता है। लेकिन हमारे देश के अंदर, हमारे देश के अंदर 2014 से जब जब से माननीय नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री आए हैं, बने हैं, उन्होंने रेल हादसों को लेकर के बहुत रोकथाम करी है। उसके लिए नए डिवाइसेस मेक इन इंडिया के तहत बन रहे हैं, जो रेल डिवाइसेस जो पटरियों पे लगाए जा रहे हैं, जिसके अंदर सेंसर्स लगे हुए हैं कि रेल हादसा होने से पहले कोई पता चल जाए। लेकिन चूंकि अब हमारे देश के अंदर चुनौतियाँ बहुत सारी होती है, आतंकवादी चुनौतियाँ भी है, सब चीज़, तो रेल हादसा होने के बाद पता लगता है कि जांच में कुछ और था। मतलब इसको एक तरह से ये कह लीजिए कि कई बार ऐसा भी सुनने को मिला है कि ये सब रचा हुआ था पहले ही, पहले ही सब ये प्लांट था, प्लांट के तहत रेल हादसा देश में हो गया। तो उसका लिए बहुत दुख है और मृतजनों को और बड़ा परिवार को बड़ा दुख होता है, तो संवेदना सभी की रहती है उसके प्रति।
सर आपकी अपनी और सेवा क्या चल रही है सर? आप एक भारतीय जनता पार्टी से हैं, अन्य संगठनों से आप जुड़े हुए हैं सर, लोगों की मतलब किस प्रकार से सेवा करते आ रहे हैं?
मैं तो शुरू से ही सेवादार रहा हूँ और त्रिनगर के अंदर जितनी भी आप मैं देखिए 16-17 साल की उम्र से मैं सेवा त्रिनगर में करता आ रहा हूँ। बच्चे, छोटी सी बच्चे की उम्र में मेरे पिताजी तीन बार राष्ट्रपति से अवार्डेड हैं और वो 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 भी वो खुद भी गेस्टेड अफसर थे, डीएम एसडीएम रहे और तीन बार उनको सिविल सर्विसेज में रहने के बावजूद उनको प्रेसिडेंट अवार्ड मिला।
ओके।
तो हमने, हमारे पिताजी ने सेवा ही सिखाई हमें करना। तो सेवा के रूप के अंदर चाहे वो कोई भी समाज की सेवा हो, चाहे वो पीड़ित की सेवा हो, तो हम लोग करते आ रहे हैं लगातार। आप जैसे कावड़ चल रहा है तो कावड़ का, फिर खाटू श्याम जी का हम लोग बहुत बढ़िया कीर्तन कराते हैं।
जी।
उसमें गरीबों के लिए भंडारा और कोई भी जैसे पीड़ित होता है, कोई रोगी है, उसकी अस्पताल में सेवा कराना, किसी को एम्बुलेंस चाहिए तो वो लोग, हम लोग, हमारा चैनल बना हुआ है पूरा, उसके थ्रू हम लोग एम्बुलेंस प्रोवाइड कराना, तो ऐसी तमाम सेवाएँ हमारी तरफ से चलती आती है पूरी विधानसभा के अंदर और अपने वार्ड के अंदर।
जी। बाकी इस बार सर क्या लगता है 2025 के चुनाव हैं, लगातार भारतीय जनता पार्टी संघर्ष कर रही है 25 साल से, सरकार नहीं बना पा रही, इस बार का रुझान क्या लगता है 25 के चुनाव में?
इस बार के रुझान सबके सामने हैं, जो जैसी करनी वैसी भरनी वो भी सब निकल के आ रही है। तो सभी चीज़ों को देखते हुए हम ये कह सकते हैं और हमारी पार्टी आश्वस्त है इसके लिए कि भाजपा की सरकार पुरजोर तरीके से 2025 में दिल्ली शहर के अंदर बनने जा रही है। अब दिल्ली शहर के अंदर आप देखेंगे सन 2013 से 2024 तक अभी केजरीवाल सरकार बनती आ रही है, आम आदमी पार्टी की सरकार है, तो भी कोई ध्यान नहीं दिया गया, जिसमें कि केजरीवाल खुद एक सिविल सर्वेंट थे, तो उनको सिविल जो तैयारी करते हैं उनका दर्द समझना चाहिए, हैं, तो फिर भी कोई दर्द नहीं समझते, उनकी पार्टी की तरफ से कोई बयान नहीं आता है, कोई भी कुछ नहीं, कोई संवेदना उसमें होती है।
हम्म। समझना चाहिए बिल्कुल। हम्म।
तो अब इस तरह से अभी आपने देखा कुछ दिन पहले बिजली के बिल लोगों के अचानक से इतने बढ़ के चले आए।
बढ़ गया है।
अरे भाई ठीक है, बिजली की रिक्वायरमेंट है, गर्मी ज़्यादा है, एसी का प्रयोग हो रहा है, तो सभी लोग कर रहे हैं, लेकिन पब्लिक का दर्द भी समझना चाहिए ना। ये नहीं है कि बिजली की एक तरफ से आप फ्री दे दे, एक तरफ से आप डबल ट्रिपल चार गुना बिल लगा करके भेज दे। तो तमाम मुद्दे जो है मैं समझता हूँ क्षेत्र के, जैसे क्षेत्र में आज आप देखिए रोडों का बिल्कुल भी, आप त्रिनगर विधानसभा की बात कर लीजिए, रोड के अंदर कोई व्यवस्था नहीं है।
जी जी।
अभी कुछ दिन पहले एक केस सुनने में आया कि एक प्रेग्नेंट लेडी को बेचारी को स्कूटी पे जा रही थी, उसको दिक्कत हो गया रोड की वजह से, ऊपर नीचे इतना हो गया।
अच्छा अच्छा।
तो ये सब चीज़ें, तमाम चीज़ें को ध्यान में रख, देखो जन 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 की समस्या जो है ना वो जन जन ही समझ सकता है। और आप पत्रकार हैं, आपका चैनल है, आपके चैनल के माध्यम से ये चीज़ मतलब आप बिल्कुल देंगे तो सभी चीज़ों को देखते हुए ऐसा लगता है और ऐसा हमें उम्मीद है और ऐसा हम आश्वस्त है कि भाजपा की सरकार पुरजोर तरीके से आम जन के लिए आएगी, आम जन के लिए काम करेगी। 2025 के अंदर जरूर भाजपा की सरकार बननी चाहिए और बनेगी बिल्कुल। सो
तो त्रिनगर विधानसभा का इस बार का क्या लगता है मूड जनता का?
त्रिनगर विधानसभा के अंदर अगर आप त्रिनगर विधानसभा की बात करेंगे, जनता का पूर्ण तरीके से मूड है और क्योंकि अभी आपने देखा निगम के चुनाव में भी हमारी तीनों वार्ड भाजपा जीती है, trinagar वार्ड भी, कोहाट एनक्लेव वार्ड भी और शकूरपुर वार्ड भी, तीनों वार्ड भारतीय जनता पार्टी जीती है। और हमारा जो सांसद के अंदर भी trinagar विधानसभा जीत के आई है, प्लस होके आई है। तो अभी ऐसा अनुमान और संभावनाएं और हमारी पूरी कोशिश और पूरा विश्वास है कि trinagar की जनता भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट को विश्वास देगी अपना और विश्वास मत दे करके उसको भारी से भारी मतों से विजयी बनाएगी।
एक सवाल और करूंगा सर मयंक जी आपसे, अगर आपको पार्टी उतारती है मैदान में इस trinagar विधानसभा से, तो क्या आप इच्छुक रखेंगे, तैयारी कर रहे हैं आप?
देखो, ये तो सब पार्टी की मर्जी है, पार्टी जो भी आदेश करेगी उसके लिए बिल्कुल हम लोग सब हाथ से हाथ मिला करके, कंधे से कंधा मिला के तैयार हैं, खड़े रहेंगे। सभी लोग जैसे सीनियर का हमारे पार्टी का आदेश होगा उसको सर्वमान्य होगा, वो बिल्कुल उसको हम पुरजोर तरीके से तैयारी करेंगे उसकी।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
जी प्रणाम।
तो ये हमारी सीधी बात मयंक शर्मा जी से स्टार सिटी के साथ मैं jitendergupta।